आज मैं लाई हूँ आप सभी के साथ शेयर करने के लिए सुबह शाम का हल्का फुल्का हेल्दी और टेस्टी नाश्ता। बिना तेल के बनाएंगे, बहुत अच्छी बनती है। इसको बनाने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। इंस्टेंट कभी भी आपको भूख लगे तो आप हेल्दी टेस्टी recipe को ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। तो आज मैं बनाने वाली हूँ Appam, जो कि बहुत ही सॉफ्ट बनती है और इसको बनाने में बिल्कुल भी वक्त नहीं लगता है। आप देख सकते हैं कितने बेहतरीन जाले उठे हैं Appam के, कितने सॉफ्ट बने हैं। तो बस इसी तरह से recipe को ट्राई कर सकते हैं। इस Appam को बिना टाइम लगाए बना सकते हैं। साथ में चटनी भी बना रही हूँ, दोनों का बहुत ही बेस्ट कॉम्बिनेशन है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर recipe अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। एक कप सूजी में आधा कप दही डालें। तो मेरी दही थोड़ी खट्टी थी तो दो टेबल स्पून डाली हूँ। स्वाद के अनुसार नमक, हाफ टी स्पून चीनी डाल के हम ग्राइंडर जार में रख के पीस लिए हैं। तो आप देख सकते हैं थोड़ी गाढ़ी लग रही है, तो इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल के पतला करेंगे। एक टीस्पून इनो डाले हैं। तो इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं, इससे ज़्यादा पतली हमको नहीं रखनी। इधर चटनी पीसेंगे। चना दाल मूंगफली को हम धीमी आंच पे रोस्ट कर लिए हैं। उसके बाद लहसुन अदरक हरी मिर्च डाल के स्वाद के अनुसार नमक डाल के चटनी पीस लेंगे। इधर चूल्हे पे तवा गरम है। अब एक कलछुल हम डाल के क्लॉक वाइज इस तरह से घुमाएं। इसमें तेल घी तवा में नहीं लगाना पड़ता है, बिना तेल घी की बनने वाली recipe है। तो देख सकते हैं कितने अच्छे जाले बने हैं। अब यहाँ पे हम इसको पलटना भी नहीं है। अगर आपका तवा ख़राब है, पलटने में थोड़ा सा सट जाता है पेंदी में, तो आप ढक के इस तरह से बना सकते हैं। इसको पलट के नहीं पकाया जाता है। तो इसी तरह से हम सारे Appam को बना लेंगे बिना तेल घी के। ऊपर से जब ड्राई दिखने लगे तब आप इसको निकालें, अच्छे से जब ड्राई दिखने लगे तो। तो सारे Appam को हम इसी तरह बना लिए। इधर चटनी भी मेरी रेडी है। ऊपर से सरसों करी पत्ता से छेका लगा दी हूँ। एक थाली में मैं सर्व कर ली हूँ। तो आप देख सकते हैं कितने सॉफ्ट बने हैं। सॉफ्ट के साथ हेल्दी और टेस्टी भी है। तो इस recipe को आप ज़रूर ट्राई करिएगा। ट्राई करने के बाद अगर recipe अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में नई recipe के साथ।